एक बार फिर से मैं आप सभी का अपने इस वीडियो लेक्चर में स्वागत करता हूं। और यह है विश्व के भूगोल का Part-2, और इसमें आज हम जानेंगे पर्वत से आगे का भाग। तो आइए हम जानते हैं आज की ये वीडियो में Pathar के बारे में। Pathar जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं प्लेटू। Pathar पृथ्वी तल का विशिष्ट रूप है, यानी कि विशेष रूप से ये बना हुआ है, जो सामान्य तल से ऊंचा होता है, परंतु इसका शीर्ष भाग सपाट होता है। सपाट का मतलब एकदम बिल्कुल समतल के जैसा होता है। जैसे कि देखिए जरा इस तरीके से होता है, नहीं इस तरीके से पर्वत होता है, लेकिन इस तरीके से अगर होता है तो ये ये कहलाता है Pathar, यानी कि प्लेटू। संयुक्त राज्य अमेरिका का पीडमंट Pathar और दक्षिण अमेरिका का पेटागोनिया Pathar पर्वत पदीय Pathar के प्रमुख उदाहरण है। यानी Pathar के बहुत सारे प्रकार होते हैं, जिसमें कि पर्वत पदीय Pathar एक है, यानी कि जिसका पर्वत के जैसा निचला हिस्सा होता है उसे पर्वत पदीय Pathar कहा जाता है। भारत का छोटा नागपुर, भारत का छोटा नागपुर और रामगढ़ तथा संयुक्त राज्य अमेरिका का ओजार्क Pathar गुंबदाकार Pathar के प्रमुख उदाहरण हैं। तो ये तो थे Pathar के बारे में मुख्य जानकारी, जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अब आगे की बात हम लोग करें तो अगला है घास के मैदान। घास के मैदान। अब घास के मैदान को समझने से पहले आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी जानना है, क्योंकि यहाँ पे देखिए कटिबंध की बात की गई है, तो उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध और भी विभिन्न प्रकार के कटिबंध जो होते हैं उसके बारे में हम लोग जानते हैं। जैसे कि ये देखिए, ये ऐसी ये पृथ्वी है, इसके बीचों बीच एक काल्पनिक रेखा है जिसे विषुवत वृत्त कहा जाता है, जिसका मान है 0 डिग्री, और इससे ऊपर 23.5 डिग्री उत्तर में एक रेखा है जिसको हम कर्क रेखा कहते हैं, और 23.5 डिग्री दक्षिण में भी एक रेखा है जिसको मकर रेखा कहा जाता है, और इसके बीच के भाग को उष्ण कटिबंध कहते हैं, और 23.5 डिग्री उत्तर से लेकर 66.5 डिग्री उत्तर के बीच को हम कहते हैं शीतोष्ण कटिबंध, और उसी तरीके से नीचे भी 23.5 डिग्री दक्षिण से साढ़े तेईस डिग्री साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण तक के भाग को शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं, और उसके बाद वाले भाग को यानी कि ये वाला जो हिस्सा है इसको कहते हैं शीत कटिबंध।
तो इस तरीके से ये मुख्य रूप से तीन कटिबंध है जिसके बारे में जानकारी होना चाहिए, तभी आपको ये टॉपिक समझ में आएंगी। तो देखिए, घास के मैदानों की अगर बात करें तो सबसे पहला है उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, यानी कि ये कहाँ पे है, तो ये उत्तर के व दक्षिण में लगभग 10 डिग्री से लेके 25 डिग्री अक्षांशों के बीच फैला हुआ है। विस्तीर्ण मतलब फैला हुआ है। भूमध्य रेखा के 10 डिग्री से लेके 25 डिग्री अक्षांशों के बीच ये फैला हुआ है। इस घास के मैदान को अफ्रीका में उष्णकटिबंधीय घास का ही नाम अलग अलग है। अफ्रीका में इसे सवाना के नाम से जानते हैं, वेनेजुएला और कोलंबिया में इसे लानोस कहते हैं, ब्राज़ील में इसे परा ब्राज़ील, पराग्वे, उरुग्वे में कैंपास कहा जाता है और अफ्रीका में पार्कलैंड कहा जाता है। यानी कि ये उष्णकटिबंध के ही अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम है। शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों की अगर हम बात करें तो ये शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान लगभग 30 डिग्री से 45 डिग्री अक्षांशों के मध्यवर्ती भागों में पाए जाते हैं। इस घास के मैदान को संयुक्त राज्य अमेरिका व कनाडा में प्रेयरी, अर्जेंटीना, उरुग्वे, ब्राज़ील में पंपास, दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड, यूरेशिया में स्टेपीज, और यूरेशिया का मतलब यूरोप और एशिया का जो भाग है वहाँ पे इसे स्टेपीज कहा जाता है और ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स कहा जाता है। तो मुख्य रूप से यानी कि शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों को ही प्रेयरी, पंपास, वेल्ड, स्टेपीज और डाउन्स कहा जाता है। अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि सवाना, लानोस, कैंपास, पार्कलैंड ये किसके नाम है, तो आप कहेंगे उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों के नाम है। उसी प्रकार से prairie, pampas, veld, steppes, downs ये किसके नाम है, तो शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान के नाम है। तो आगे की तरफ देखिए, अगला टॉपिक है हमारा महाद्वीप और प्रमुख प्रायद्वीप। महाद्वीप का मतलब होता है वह विशाल स्थलीय भाग जो जल से घिरा हुआ हो, जल से अलग अलग किए जाते हैं, उसे महाद्वीप कहते हैं। अब महाद्वीप यानी कि द्वीप से बना महाद्वीप, तो द्वीप क्या होता है, वह स्थलीय भाग जो चारों तरफ से जल से घिरा हो उसे द्वीप कहते हैं, और वही द्वीपों के समूह को महाद्वीप कहा जाता है। तो अब प्रश्न आएगा कि प्रायद्वीप किसे कहते हैं, यानी कि पेनिनसुला किसे कहेंगे, तो प्रायद्वीप वह स्थलीय भाग जो तीन तरफ से जल से घिरा हुआ हो उसे हम प्रायद्वीप कहते हैं।
अब देखिए संपूर्ण पृथ्वी के जो स्थल भाग है, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया हुआ है कि लगभग बीस दशमलव आठ प्रतिशत सॉरी उनतीस दशमलव दो प्रतिशत जो है ना यहाँ पे क्या है, स्थल भाग है। तो उसी स्थल भाग को सात महाद्वीपों में बांटा गया है। ये सात महाद्वीप हैं एशिया, यूरोप, उसके बाद उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया और सबसे छोटा महाद्वीप है यूरोप या ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया हालांकि ऑस्ट्रेलिया को अब ओशानिया के नाम से जाना जाता है। तो ए, एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। एशिया महाद्वीप विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप है, यानी कि एशिया महाद्वीप में विश्व के लगभग 60% जनसंख्या निवास करती है और बाकी 40% जनसंख्या छः महाद्वीपों में निवास करती है। और छः महाद्वीप में भी क्या पांच महाद्वीप में, क्योंकि अंटार्कटिका पे इतना विषम मौसम है, यहाँ पे बर्फ़ जमा रहता है, तो यहाँ पे नगण्य लोग हैं, यहाँ पे सिर्फ हमारे कुछ रिसर्च सेंटर बने हुए हैं। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप किसमें है? एशिया महा महाद्वीप में है। मध्य एशिया स्थित तिब्बत का Pathar जो कि 25 लाख वर्ग किलोमीटर है, विश्व का सबसे विस्तृत Pathar है, जो कहाँ है? एशिया में है। एशिया महाद्वीप में चीन विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है और दूसरे नंबर पे हमारा भारत आता है जो कि एशिया का ही भाग है। एशिया की सबसे लंबी नदी यांगसी नदी है, यांगसी नदी है। एशिया में स्थित बैकाल झील विश्व की प्राचीनतम तथा गहरी झील है जिसकी गहराई 1620 मीटर है। कैस्पियन सागर तीन लाख इकहत्तर हजार किलोमीटर विश्व की सबसे बड़ी झील है जो कि कहाँ है? एशिया में है। एशिया महाद्वीप का मासिन राम जो कि मेघालय भारत में है, यहाँ विश्व का सबसे अधिक वर्षा होता है। सेंट पीटर पीटर्सबर्ग लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टक जाने वाला ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जिसकी लंबाई 9332 किलोमीटर एशिया का सबसे बड़ा रेल मार्ग है। ये एनसीईआरटी के अनुसार ये बातें बताई गई है। स्वेज नहर लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है। बरखोयांस्क साइबेरिया एशिया का सर्वाधिक ठंडा माइनस सड़सठ दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस स्थान है। लाओस, थाईलैंड, म्यांमार स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत आते हैं।
स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ एशिया महाद्वीप के प्रमुख देश और देशों की मुद्रा और राजधानी की बात की गई है। तो सिंगापुर की प्रमुख मुद्रा है डॉलर और इसकी राजधानी है सिंगापुर। हांगकांग की राजधानी है विक्टोरिया और यहाँ की मुद्रा है डॉलर। ब्रुनेई की राजधानी है बंदर सेरी बेगावान, इस मुद्रा है डॉलर। गुआम अगाना मुद्रा है डॉलर। ताइवान में भी डॉलर चलता है और इसकी राजधानी है ताइपे। सीरिया की राजधानी है दमिश्क और यहाँ पे चलता है पाउंड। साइप्रस की राजधानी है निकोसिया और यहाँ पे चलता है यूरो। इराक की राजधानी है बगदाद और यहाँ चलता है दिनार। और कुवैत की राजधानी है कुवैत सिटी और यहाँ पे भी दिनार चलता है। जॉर्डन की राजधानी है अम्मान और इसकी राजधानी है दिनार, सॉरी इसके इसकी मुद्रा है दिनार। और बहरीन की राजधानी है मनामा। बहरीन की बहरीन की राजधानी है मनामा और बहरीन में भी दिनार चलता है। ओमान की राजधानी है मस्कट और यहाँ की मुद्रा है रियाल। कतर की राजधानी है दोहा और यहाँ की मुद्रा है रियाल। कंबोडिया यानी कि ओमान और कतर में रियाल चलता है। और इसके बाद अगर बात करें तो कुवैत, इराक, कुवैत, जॉर्डन और बहरीन यहाँ पे दिनार चलता है। साइप्रस में यूरो है और सीरिया में पाउंड चलता है। और Taiwan Taiwan Taiwan, Guam, Brunei, Hong Kong, Singapore यहाँ डॉलर मुद्रा के रूप में प्रचलित है। उसके बाद अगर हम बात करें तो है कत कंबोडिया। कंबोडिया की राजधानी है नोम पेन, यहाँ की राजधानी है रियल, सॉरी मुद्रा है रियल। यमन की राजधानी है साना और यहाँ की भी मुद्रा है रियाल। सऊदी अरब की राजधानी है रियाद और यहाँ पे की मुद्रा भी है रियाल। भारत की राजधानी नई दिल्ली और यहाँ पे रुपया चलता है। नेपाल में की राजधानी है काठमांडू, यहाँ पे नेपाली रुपया चलता है। पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद और यहाँ पे भी पाकिस्तानी रुपया चलता है। श्रीलंका की राजधानी है कोलंबो, यहाँ पे श्रीलंकन रुपया चलता है। और उसके बाद मालदीव की राजधानी है माले और यहाँ पे चलता है रुफिया। रुपया रुपया तो चलता है भारत में और यहाँ चलता है मालदीव में रुफिया। इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता और यहाँ की की मुद्रा है रुपया। उत्तर कोरिया की राजधानी है वान, प्योंगयांग यहाँ की राजधानी है और यहाँ पे मुद्रा चलती है वॉन। दक्षिण कोरिया में भी वॉन चलता है मुद्रा और इसकी राजधानी है सियोल। और करगिज करगिजस्तान करगिजस्तान बिश्केक किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक और यहाँ पे सोम नामक मुद्रा चलता है। उज्बेकिस्तान में भी की राजधानी है ताशकंद, सोम यहाँ की मुद्रा है। आप बार बार सुनते होंगे होंगे कि ताशकंद समझौता, तो ताशकंद किसकी राजधानी है? उज्बेकिस्तान की। यहीं पे हमारी समझौता हुआ था, भारत और पाकिस्तान के के का समझौता हुआ था इसी जगह पे ताशकंद में। इसराइल की राजधानी है जेरूसलम और इसकी यहाँ की मुद्रा का नाम है न्यू सेकल। अफगानिस्तान की राजधानी है काबुल और यहाँ की मुद्रा है अफगानी। कजाकिस्तान की राजधानी है नूर नूर सुल्तान और यहाँ की मुद्रा है टेनगे। और चीन की राजधानी है बीजिंग और यहाँ की मुद्रा है युआन। और जापान की राजधानी टोक्यो और यहाँ की मुद्रा है यहाँ की मुद्रा है येन। उसके बाद तुर्की की राजधानी है अंगारा अंकारा। तुर्की की राजधानी अंकारा और यहाँ की मुद्रा है लीरा। तुर्कमेनिस्तान की राजधानी अज अश्गाबात और मुद्रा मनात। तजाकिस्तान राजधानी दुशांबे, मुद्रा सोमोनी। बांग्लादेश की राजधानी ढाका, मुद्रा का नाम है टका। भूटान की राजधानी थिम्फू और मुद्रा है नंग नुंगलट्रम। और म्यांमार की राजधानी है नेपी नेपिता, नपीदा भी इसको कहते हैं और इसकी इसका मुद्रा है क्यात। मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर, इसकी मुद्रा है रिंगित। मंगोलिया की राजधानी है उलान बटोर और इसकी इसके मुद्रा का नाम है तुगरिक। और लाओस की राजधानी है वियंतिन न्यूकीपालोआ। वियतनाम की राजधानी है हनोई और इसकी मुद्रा का नाम है डोंग। और संयुक्त अरब अमीरात जिसको यू ए ई कह यू ए ई कहते हैं, उसकी राजधानी है अबू धाबी और यहाँ पे मुद्रा जो चलता है उसको कहते हैं दिरहम। मकाऊ मकाऊ की राजधानी है पटा मकाऊ और यहाँ की जो मुद्रा है उसका नाम है पटाका। फिलीपींस की राजधानी है मनीला और यहाँ पे जो मुद्रा चलती है उसका नाम है पीसो। अब ओशिनिया के प्रमुख देश और की मुद्रा और उसकी राजधानी के बारे में हम जानते हैं। तो उसके मुद्रा और के बारे में और राजधानी के बारे में जानते हैं। फिजी की राजधानी है सुवा और इस यहाँ पे चलती है मुद्रा डॉलर। देखिए Fiji, New Zealand, Nauru, Australia, तब तुवालू, माइक्रोनेशिया, सो, सोलोमन द्वीप समूह, मार्शल द्वीप, किरिबाती, पलाऊ, ये सब सब यहाँ पे डॉलर ही चलता है। और यहाँ की राजधानी की अगर बात करें, फिजी की राजधानी सुवा, न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन, नौरू की राजधानी यारेन और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा और तुवालू की राजधानी फुनाफुटी, माइक्रोनेशिया की राजधानी पालीकीर और सोलोमन द्वीप समूह की राजधानी होनियारा और मार्शल द्वीप की राजधानी मजूरो और किरिबाती की राजधानी तरावा। पलाऊ जिसको बेलाऊ भी कहा जाता है, इसकी राजधानी है नेंगलुरुडमड। इसके बाद French French Polynesia French Polynesia की राजधानी है पापीते और इसका इसकी मुद्रा का नाम है फ्रैंक। न्यू कैलिडोनिया की राजधानी है नोमिया और इसकी राज इसकी में मुद्रा जो चलता है उसका नाम है फ्रैंक। टोंगा की राजधानी है नो नुको अलाफा, इसके इसमें मुद्रा चल जो चलती है उसका नाम है पांग। वानुआतु, इसकी राजधानी है पोर्ट विला और यहाँ की मुद्रा है वातु। पापुआ न्यू गिनी, इसकी राजधानी है पोर्ट मोरेस्बी और यहाँ की मुद्रा का नाम है किना। और समोआ की राजधानी है एपिया और यहाँ पे जो मुद्रा चलता है उसको कहते हैं ताला। ताला हमारे यहाँ घर में प्रयोग किया जाता है और यहाँ पे काम चलाने के लिए करेंसी के रूप में इस उसका यूज़ करते हैं। ताला उसका नाम है, वो कोई चीज़ नहीं है, ताला करेंसी का नाम है। जैसे हमारे यहाँ सौ रुपये चलता है तो वहाँ पे सौ ताला चलता होगा या पचास ताला, इस तरीके से उसका नाम है। उसके बाद हम लोग जानते हैं यूरोप महाद्वीप के बारे में। यूरोप महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप का क्षेत्रफल, यूरोप महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से सात महाद्वीपों में छठा स्थान पर है। एशिया तथा यूरोप महाद्वीप को काकेशस और यूराल पर्वत अलग करते हैं। यूरोप महाद्वीप में इक्यावन देश हैं। लंदन यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर है। विश्व की का सबसे बड़ा म्यूजियम यानी कि संग्रहालय ब्रिटिश म्यूजियम है जो कि लंदन में है। और यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है जिसकी लंबाई 3530 किलोमीटर है। डेन्यूब नदी के तट पर स्थित जो राजधानियां हैं वह है वियना, ऑस्ट्रिया की राजधानी है, ब्रातिस्लावा जो कि स्लोवाकिया की राजधानी है, बेलग्रेड सर्बिया की राजधानी है, बुडा बुडापेस्ट हंगरी की राजधानी है। ये सब डेन्यूब नदी के किनारे स्थित हैं। इटली की गंगा पो नदी को कहा जाता है।
इसके बाद अगर हम बात करें तो यूक्रेन को विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया कहा जाता है। अब प्रश्न है कि विश्व का अन्न भंडार किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर होगा यूक्रेन। यूक्रेन कहाँ स्थित है? तो यूरोप में। ठीक है, रोटी की डलिया किसे कहा जाता है? तो यूक्रेन को। ये कहाँ स्थित है? यूरोप में। यूरोप का सर्वाधिक व्यस्त अंतःस्थलीय जलमार्ग, अंतःस्थलीय मतलब, अ, मतलब यूरोप के अंदर जो स्थलीय जलमार्ग है, यानी कि जो देश के मतलब महाद्वीप के अंदर जो जलमार्ग है वो है राइन नदी का जलमार्ग। बेल्जियम, नीदरलैंड्स और लग्जमबर्ग बेनेलक्स में सम्मिलित देश हैं। यूरोप एवं एशिया के सम्मिलित भूभाग को यूरेशिया कहते हैं। एंटवर्प बेल्जियम विश्व का सबसे बड़ा हीरा व्यापार केंद्र है। पूर्वी यूरोप को हरित यूरोप या कृषक यूरोप कहते हैं। यूनाइटेड किंगडम को फ्रांस से इंग्लिश चैनल अलग करता है, पृथक करता है, यानी कि अलग करता है। यूरोप का खे, खेल का मैदान स्विट्जरलैंड को कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा खेल का मैदान है और यहीं पे तमाम तरह के खेल होते रहते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें यूरोप के प्रमुख देशों की मुद्रा और राजधानी की, तो आइए हम देखते हैं। एक देश है जिसका नाम है लग्जमबर्ग, इसकी राजधानी भी लग्जमबर्ग ही है और इसमें मुरा, मुद्रा जो चलता है वह है यूरो। बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स, इसकी राजधा-, इसकी मुद्रा भी यूरो है। फ्रांस की राजधानी पेरिस और यहाँ की मुद्रा है यूरो। स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न और इसकी मुद्रा है स्विस फ्रैंक। आयरलैंड की राजधानी है ड-, डबलिन और इसकी मुद्रा है यूरो। माल्टा की राजधानी है वालेटा और इसकी मुद्रा है यूरो। और ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन की राजधानी है लंदन और इसकी मुद्रा है पाउंड। लाटविया की राजधानी है रीगा और इसकी मुद्रा है यूरो। रूस की राजधानी है मास्को और इसकी मुद्रा है रूबल। आर्मेनिया की राजधानी है येरेवान और इसकी मुद्रा है आर्मेनियम ड्रैम। बेलारूस की राजधा-, राजधानी है मिन्स्क, इसकी मुद्रा है रूबल। मैसिडोनिया की राजधानी है स्कोपजे और इसकी मुद्रा है दिनार। सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड और इसकी मुद्रा है दिनार। स्लोवेनिया की राजधानी है लजुबजाना और इसकी मुद्रा है यूरो। और इसके बाद अगर हम बात करें तो वह है बोस्निया हर्जेगोविना। बोस्निया हर्जेगोविना की राजधानी है सराजेवो। परिवर्त्य पार्क मार्क इसकी मुद्रा का नाम है। क्रोएशिया जिसकी राजधानी है जागरेब, इसकी मुद्रा का नाम है कुना। डेनमार्क जिसकी राजधानी है कोपेनहेगन, मुद्रा का नाम है क्रोन। और नॉर्वे जिसकी राजधानी है ओस्लो और इसकी मुद्रा का नाम है क्रोन। और स्वीडन जिसकी राजधानी है स्टॉकहोम और मुद्रा का नाम है क्रोना। इसके बाद आइसलैंड की राजधानी है, आइसलैंड की राजधानी है रेकजाविक, मुद्रा है क्रोना। सैन मा, मारिनो राजधानी है सैन मारिनो और मुद्रा का नाम है यूरो। इटली की राजधानी है रोम और मुद्रा यूरो। स्पेन की राजधानी है मैड्रिड, मुद्रा यूरो। पुर्तगाल की राजधानी है लिस, लिस्बन, मुद्रा है यूरो। जर्मनी की राजधानी बर्लिन और मुद्रा है यूरो। यूनान एथें की राजधानी एथेंस, मुद्रा है यूरो। और लिथुआनिया की राजधानी है विल्नियस, विल्नियस मुद्रा है यूरो। फिनलैंड की राजधानी है हेलसिंकी, मुद्रा है यूरो। नीदरलैंड की राजधानी है एम्स्टर्डम, मुद्रा है यूरो। और ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना, मुद्रा है यूरो। बुल्गारिया की राजधानी है लीव, सॉरी बुल्गारिया की राजधानी है सोफिया और मुद्रा है लेव। पोलैंड की राजधानी है वार्सा और मुद्रा है ज्लोती। और हंगरी की राजधानी है बुडापेस्ट, मुद्रा है फ्लोरेंट। यूक्रेन की राजधानी है कीव और मुद्रा है हरिवनिया। चेक गणराज्य की राजधानी है प्राग और मुद्रा है को, कोरुना। और रोमानिया की राजधानी है बुडा बुखारेस्ट, रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट और मुद्रा है ल्यू। अजरबैजान की राजधानी बाकू, मुद्रा है मनात। जॉर्जिया की राजधानी है तिब्लिसी, मुद्रा है लारी। अल्बानिया की राजधानी है तिराना, मुद्रा है लेक। स्लोवाक गणराज्य की राजधानी है ब्रातिस्लावा और मुद्रा है यूरो। इस तरीके से 40 प्रमुख देश हैं, जबकि यूरोप में कुल देशों की संख्या लगभग इक्यावन है। जर्मनी तथा फ्रांस के बीच की रेखा को मेगिनॉट रेखा कहते हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं अब अगला महाद्वीप जिसका नाम है उत्तरी अमेरिका, इसके बारे में। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, जिसका क्षेत्रफल है ये दो सौ एक मिनट चौबीस मिलियन दो सौ छप्पन हज़ार वर्ग किलोमीटर है। उत्तरी अमेरिका में कुल तेईस देश हैं। अलास्का में स्थित देनाली, जिसका नाम है माउंट मैकिनले, जिसकी ऊंचाई है छः हज़ार एक सौ नब्बे मीटर, उत्तरी अमेरिका का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। मैक्सिको की खाड़ी में चलने वाले चक्रवात को हरिकेन या और टार्नेडो कहते हैं।
मैक्सिको की खाड़ी में मैक्सिको की खाड़ी में चलने वाले चक्रवात को हरिकेन या टार्नेडो कहा जाता है। डेट्राइट संयुक्त राज्य अमेरिका का मोटर कार उद्योग का प्रमुख केंद्र है। डेट्रायट क्या है? ये मोटर कार उद्योग का प्रमुख केंद्र है। सॉफ्टवेयर तथा कंप्यूटर उद्योग के लिए सिलिकॉन वैली जो कि सैन फ्रांसिस्को में है मशहूर है। गन्ने का प्रमुख उत्पादक होने के कारण क्यूबा को चीनी का कटोरा कहा जाता है। न्यूयॉर्क को नगरों का नगर कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक चांदी उत्पादन करने वाला देश मैक्सिको है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के ग्रेट लेक्स में शामिल पांच झीलें जो हैं, ग्रेट लेक्स में पांच झीलें शामिल हैं जिसका नाम है सुपेरियर, ह्यूरॉन, मिशिगन, ईरी और ओंटेरियो। ओंटेरियो। नियाग्रा जलप्रपात कनाडा एवं संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा पर स्थित है। लॉस एंजल्स नगर जो कि कैलिफोर्निया में है, फिल्म उद्योग के लिए विख्यात है। कनाडा के क्यूबेक को देश के अंदर देश की संज्ञा दी गई है। इसके बाद हम लोग जानते हैं उत्तरी अमेरिका के उत्तरी अमेरिका और कैस्पियन सागरीय देशों की मुद्रा और राजधानी। तो जरा देखिए, कनाडा, कनाडा की राजधानी ओटावा, मुद्रा है डॉलर। सेंट विंसेंट एवं ग्रेनेडाइंस, इसकी राजधानी है किंग्स टाउन, मुद्रा है डॉलर। बरमुडा जिसकी राजधानी हैमिल्टन, मुद्रा है डॉलर। बहामास जिसकी राजधानी है नसाउ, मुद्रा है डॉलर। जमैका जिसकी राजधानी है किंगस्टन, मुद्रा है डॉलर। बारबडोस जिसकी राजधानी है ब्रिज टाउन, मुद्रा है डॉलर। बेलीज जिसकी राजधानी है बेलमोपान, मुद्रा है डॉलर। ग्रेनेडा जिसकी राजधानी है सेंट लॉर्ज, मुद्रा है डॉलर। इसके बाद कि अगर हम बात करें तो ग्रेनेडा जिसकी राजधानी है सेंट जॉर्ज, मुद्रा है डॉलर। ग्वाडेलोप जिसकी राजधानी है बस्से तेरे और मुद्रा है यूरो। क्यूबा की राजधानी हवाना, मुद्रा पीसो। और उसके बाद डोमिनियन गणतंत्र, डोमिनियन गणतंत्र की राजधानी सेंटा डोमिंगो, राजधानी पी, मुद्रा पीसो। मैक्सिको की राजधानी मैक्सिको सिटी, मुद्रा है पीसो। और कोस्टारिका की राजधानी सान जोस, मुद्रा है कोलन। अल सल्वाडोर की राजधानी है सान सल्वाडोर, मुद्रा है डॉलर। ग्वाटेमाला की राजधानी ग्वाटेमाला सिटी, क्वाटजाल इसकी मुद्रा है। निकारागुआ की राजधानी है मानागुआ, मुद्रा है New Cordoba. Netherlands Antilles, Netherlands Antilles की राजधानी विलेम स्टड है, विलेम स्टड, मुद्रा है गिल्डर। होंडुरास की राजधानी है तेगुसिगल्पा और मुद्रा है लेम्पीरा। एंटीगुआ, एंटीगुआ तथा बरमुडा, एंटीगुआ तथा बरमुडा की राजधानी है, एंटीगुआ तथा बरमुडा की राजधानी है सेंट जॉन्स और मुद्रा है डॉलर। पनामा की राजधानी है पनामा सिटी, मुद्रा है बालबोआ। और हैती की राजधानी है पोर्ट पो ओ प्रिंस, मुद्रा है गॉड। ग्रीनलैंड की राजधानी है नूक, मुद्रा है क्रोन। संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी, मुद्रा है डॉलर। तो इस तरीके से हमने जान, जाना उत्तरी अमेरिका के बारे में। अब अगला जो महाद्वीप है उसका नाम है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। तो दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के बारे में हम लोग जानते हैं। दक्षिणी, दक्षिणी अमेरिका का क्षेत्रफल सत्रह मिलियन आठ सौ उन्नीस हज़ार वर्ग किलोमीटर है, जो कि विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है। इस, इस महाद्वीप का आकार लगभग त्रिभुजाकार है। विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी लापाज है, जो कि बोलीविया की राजधानी है। अमेजन नदी दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की सबसे बड़ी नदी है और अमेजन नदी को विश्व की सबसे चौड़ी और विशाल जलराशि की नदी भी कहते हैं। <coughs> विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी ओजेस डेल सलाडो, जो कि छः हज़ार आठ सौ तिरानवे मीटर है, चिली एवं अर्जेंटीना की सीमा पर स्थित है। विश्व की सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है ये। इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो अर्जेंटीना का हृदय पंपास को कहते हैं। अर्जेंटीना में गेहूं की चंद्राकार पेटी स्थित है। ब्राज़ील दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है। फंजे, फजेंडा ब्राज़ील के कहवा बागानों को कहते हैं। फजेंडा कहते हैं ब्राज़ील के कहवा बागानों को फजेंडा कहा जाता है। सेंटोस बंदरगाह को विश्व का कहवा बंदरगाह कहते हैं। सेंटोस बंदरगाह को विश्व का कहवा बंदरगाह कहा जाता है। पेटागोनिया मरुस्थल दक्षिण अमेरिका का शीतोष्ण मरुस्थल है। बोलीविया और पराग्वे दक्षिण अमेरिका के दो स्थल अवरुद्ध देश हैं। स्थल अवरुद्ध देश उसे कहते हैं जो चारों तरफ से स्थलीय सीमा से घिरे हुए हों।
इसके बाद अगर हम दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के प्रमुख देशों की मुद्रा और राजधानी आइए देखते हैं। तो गुयाना की राजधानी है जॉर्ज टाउन, मुद्रा है डॉलर। त्रिनिदाद और टोबैगो जिसकी राजधानी है पोर्ट ऑफ स्पेन, मुद्रा है डॉलर। कोलंबिया की राजधानी बोगोटा जिसकी मुद्रा है पीसो। चिली की राजधानी सेंटियागो, मुद्रा है पीसो। उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो जिसकी राजधानी है पीसो। सूरीनाम की राजधानी है परामारिबो जिसकी राजधानी मुद्रा है डॉलर। पेरू की राजधानी है लीमा, मुद्रा है न्यूबोसोल। ब्राज़ील की राजधानी है ब्रासीलिया, मुद्रा है रियल। बोलीविया की राजधानी है लापाज, मुद्रा है बोलीवियानो। उसके बाद आगे की अगर हम बात करें तो पराग्वे, पराग्वे की राजधानी है असनस्यान, मुद्रा है गुआरानी। इक्वाडोर की राजधानी है क्वीटो, मुद्रा है डॉलर। अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस आयर्स, मुद्रा है पेसो। और वेनेजुएला की राजधानी है काराकस, मुद्रा है बोलीवर। इसके बाद अगला जो महाद्वीप है वह है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप को भविष्य का महाद्वीप कहा जाता है। अफ्रीका महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, यानी कि एशिया के बाद दूसरे नंबर पे अफ्रीका आता है। निग्रिटो इस महाद्वीप के मूल निवासी हैं, निग्रो जिसको हम लोग कहते हैं। अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिम में अटलांटिक महासागर और पूरब में हिंद महासागर है। जिब्राल जिब्राल्टर जलसंधि जिब्राल्टर जिब्राल्टर जलसंधि अफ्रीका महाद्वीप यानी कि मोरक्को को यूरोप महाद्वीप स्पेन से अलग करती है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील का नाम है विक्टोरिया झील। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी का उद्गम स्थल विक्टोरिया झील है और आसवान बांध नील नदी पर बना है। इसके बाद आगे देखें तो पोर्ट सईद बंदरगाह, पोर्ट सईद बंदरगाह स्वेज नहर के उत्तरी छोर पर और पोर्ट स्वेज बंदरगाह दक्षिणी छोर पर स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल तिरानवे लाख वर्ग किलोमीटर अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। कालाहारी मरुस्थल अफ्रीका में स्थित है। घाना और गोल्ड कोस्ट के नाम से भी जाना जाता है। घाना को गोल्ड कोस्ट के नाम से भी जाना जाता है। अंध महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप को ही कहते हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में जो शामिल देश हैं वो है सोमालिया, इथियोपिया, इरिट्रिया और जिबूती। दक्षिणी सूडान संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवा दे सदस्य देश है जो कि अफ्रीका का ही है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें अफ्रीका महाद्वीप के प्रमुख देशों की मुद्रा और राजधानी की, तो आइए देखते हैं। मेडागास्कर, मालागसी भी इसको कहते हैं, इसकी राजधानी है अंताननरिवो, मुद्रा है एरी अरी। गिनी की राजधानी है कोनाक कोनाक्री और मुद्रा है West African franc. Coast Ivory the Coast की राजधानी है यामो उस उस्क्रो, मुद्रा है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। कोमोरोस राजधानी है मोरिन मोर मोरोनी, मुद्रा है franc. Burkina Faso West African franc इसकी मुद्रा है और राजधानी है क्वागा दोगो। टोंगो की राजधानी है लोमे और मुद्रा है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। नाइजर की राजधानी है नियामी और मुद्रा है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। मध्य अफ्रीकी गणराज्य की राजधानी है बांगुई, मुद्रा है फ्रैंक। बरुंडी की राजधानी है गीतेगा, मुद्रा है फ्रैंक। कैमरून की राजधानी है याओंडे, मुद्रा है फ्रैंक। जिबूती की राजधानी है जिबूती, मुद्रा है फ्रैंक। रवाडा की राजधानी है किगाली, मुद्रा है फ्रैंक। कांगो की राजधानी है ब्राजीविले, मुद्रा है फ्रैंक। इसके बाद आगे हम देखते हैं सेनेगल की राजधानी है डकार। सेनेगल की राजधानी है डकार और इसकी मुद्रा है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। और बेनिन की राजधानी है पोर्टो नोवो, मुद्रा है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। गैबोन की राजधानी है लिब्रेविले और राजधानी है फ्रैंक। चाड की राजधानी है एनद जामेना और मुद्रा है फ्रैंक। लाइबेरिया की राजधानी है मोनरोविया और मुद्रा है डॉलर। माली की राजधानी है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक बमा और राजधानी है बमाको। केन्या की राजधानी है नैरोबी और मुद्रा का नाम है शिलिंग। सोमालिया की राजधानी है सीलिंग मतलब सॉरी सोमालिया की राजधानी है मोगादिशु और मुद्रा है शिलिंग। तंजानिया की राजधानी है डोडोमा और मुद्रा है शिलिंग। अल्जीरिया की राजधानी है अल्जीयर्स, मुद्रा है दिनार। इसके बाद अगर हम बात करें ट्यूनीशिया, ट्यूनीशिया की राजधानी है ट्यूनिस, मुद्रा है दिनार। लीबिया की राजधानी है त्रिपोली, मुद्रा है दिनार। मिस्र की राजधानी है काहिरा, मुद्रा है पाउंड। सूडान की राजधानी है खार्तूम, मुद्रा है पाउंड। मॉरिशस की राजधानी है पोर्ट लुइस, मुद्रा है, है रुपया। सेशेल्स की राजधानी है विक्टोरिया, मुद्रा है रुपया। साओ टोम की राजधानी है साओ टोम और मुद्रा है डोबरा। अंगोला की राजधानी है लुआंडा और मुद्रा है क्वांजा। घाना की राजधानी है अक्रा और मुद्रा है सीडी सीडी। इसके बाद जो अगला महाद्वीप है जिसे हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप यानी कि ओशानिया महाद्वीप भी कहते हैं। अब ये देखिए कि यह सबसे कम जनसंख्या वाला महाद्वीप है। एबेल तस्मान सोलह सौ बयालीस ईस्वी और कैप्टन कुक सत्रह सत्तर ईस्वी ने क्रमशः तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज की थी। एब्रो एबोरजिन्स ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी हैं और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के राज्य और उनकी राजधानी की अगर हम बात करें तो देखिए ये ऑस्ट्रेलिया, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पर्थ, दक्षिणी Australia Adelaide, New South Wales Sydney, Canberra Canberra ये केंद्र शासित प्रदेश है, स्टार का मतलब ये है। तस्मानिया भी केंद्र शासित प्रदेश है। विक्टोरिया, मेलबर्न, मेलबर्न, मेलबोर्न ने लिखा हुआ है, मेलबर्न होता है। क्वींसलैंड, ब्रिस्बेन और उत्तरी ऑस्ट्रेलिया यानी कि डार्विन। इसके बाद अगर हम बात करें देखें इसमें तो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की प्रमुख पर्वतमाला है। ऑस्ट्रेलिया का सबसे प्रमुख कृषि क्षेत्र मर्रे डार्लिंग घाटी है। जेकारू ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्रों में काम करने वाले मजदूरों को कहते हैं। Great Great Barrier Reef Australia के Queensland, Great Barrier Reef Australia के क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्वी तट पर स्थित है। काल कालगुर्ली और कुलगार्डी ऑस्ट्रेलिया के विश्वविख्यात सोने के खाने हैं। सिडनी को पर्थ से जोड़ने वाला ट्रांस एंटीनेंटल रेल मार्ग ऑस्ट्रेलिया का सबसे लंबा रेल मार्ग है। इसके बाद अगर हम बात करें तो गिब्सन, गिब्सन सिम्पसन, देखिए Gibson Simpson Tanami Sandy Victoria Australia की मरुस्थल है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को प्यासी भूमि का देश और लैंड ऑफ कंगारू भी कहा जाता है। न्यूजीलैंड की खोज पुर्तगाली यात्री आबेल तस्मान ने की थी और सत्रह सौ उनहत्तर में कैप्टन जेम्स कुक द्वारा प्रमाणित किया गया था। उसके बाद दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहा जाता है।
कहा जाता है। न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी कीवी है और एक फल भी है कीवी, जो कि प्लेटलेट्स को बढ़ाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। उसके बाद अब यहाँ पे देखिए माउंट कुक 1724 मीटर ऊंचा न्यूजीलैंड का सर्वोच्च शिखर है। माओरी न्यूजीलैंड के मूल निवासी को कहते हैं। उसके बाद अगला महाद्वीप है अंटार्कटिका महाद्वीप। अंटार्कटिका प्राचीन गोंडवाना लैंड का भाग है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप अंटार्कटिका महाद्वीप है। अंटार्कटिका महाद्वीप दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। अंग्रेज नाविक जेम्स कुक ने अंटार्कटिका महाद्वीप की खोज की थी, किंतु वे इसकी मुख्य भूमि तक नहीं पहुंच पाए थे। फेबियन वेलिंग सासेन ने अंटार्कटिका महाद्वीप की मुख्य भूमि की खोज की थी। अंठानवे प्रतिशत हिस्सा सदैव बर्फ से आच्छादित मतलब ढका रहने के कारण अंटार्कटिका महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है। नॉर्वे निवासी एमंडसन 1911 ईस्वी में दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे। अंटार्कटिका महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप भी कहा जाता है। इसके बाद विश्व के प्रमुख शिखर और उनकी ऊंचाई को देख लेते हैं। तो ये देखिए, सबसे ऊंचे पर्वत शिखर है एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है 8848.86 मीटर। लाहौल से जो कि नेपाल में है, ये 8516। धौलागिरी ये भी नेपाल में है, 8167। के टू यानी गॉडविन ऑस्टिन भारत में है, इसकी ऊंचाई है 8611। कामेत भारत और चीन की सीमा पर है, 7756 मीटर इसकी ऊंचाई है। राकापोसी पाकिस्तान में है, 7788 मीटर इसकी ऊंचाई है। गोसाई थान चीन में है, इसकी ऊंचाई 8014 मीटर है। कंचनजंगा नेपाल और भारत की सीमा पर है, 8586 मीटर इसकी ऊंचाई है। मकालू नेपाल चीन की सीमा पर है, 8463 मीटर इसकी ऊंचाई है। अन्नपूर्णा नेपाल में है, 8091 मीटर। नंगा पर्वत भारत में है, 8126 मीटर इसकी ऊंचाई है। नंदा देवी भारत में है, 7817 मीटर इसकी ऊंचाई है। गे गेसर ब्रह्म ये पाकिस्तान में है, इसकी ऊंचाई भी 8068 मीटर है। तिरीच मीर पाकिस्तान में है, 7708 मीटर इसकी ऊंचाई है। नामचा बरवा चीन में है, 7756 मीटर इसकी ऊंचाई है। अब इसके बाद इसको देख लेते हैं विश्व के प्रमुख देशों के भौगोलिक उपनाम है।
देखिए, ऑस्ट्रेलिया को land of the golden fleece, land of kangaroo, land of golden wool के नाम से भी जानते हैं। ओसाका पूर्व का मैनचेस्टर, केरल भारत, भारत का मसालों का बगीचा, केंट इंग्लैंड, इंग्लैंड का बगीचा है, कनाडा लिली का देश, कोची यह भारत में है, अरब सागर की रानी, पूर्व की वेनिस, कोरिया, कोरिया को, कोरिया को, कोरिया को hermit kingdom, land of morning calm, सुबह की शांति का देश भी कहा जाता है। क्यूबा एंटीलीज का मोती, विश्व की का चीनी का कटोरा, थाईलैंड सफ़ेद हाथियों का देश, Bhutan land of thunderbolt, Japan सूर्योदय का देश, मिस्र नील नदी की देन। उसके बाद वेनिस इटली, ये queen of Adriatic, New York empire city, गगनचुंबी इमारतों का नगर, जिब्राल्टर भूमध्य सागर का द्वार, जेरूसलम होली लैंड, फिनलैंड हजारों झीलों का देश, नॉर्वे मध्य रात्रि के सूर्य का देश। और उसके बाद आगे चले तो देखिए, देखिए ह्वांग हो नदी, पीली नदी, चीन का शोक इसे कहा जाता है, Rome Italy, eternal city, holy city, रक्तवर्ण महिला, पोप का शहर, सात पहाड़ियों का नगर, प्राचीन विश्व की साम्राज्ञी, पश्चिम का बेबीलोन के नाम से जाना जाता है। Singapore pearl of the Orient के नाम से जाना जाता है। इसके बाद आगे देखिए, अब Philadelphia, Philadelphia Quaker city, Sri Lanka पूर्व का मोती, हिंद महासागर का मोती, जिब्राल्टर जलसंधि, पिलर्स ऑफ हरक्यूलिस, नेटाल दक्षिण अमेर अफ्रीका में है, इसको गार्डन प्रोविंस ऑफ दक्षिण अफ्रीका के नाम से जानते हैं। Belgium cockpit of Europe, Myanmar स्वर्णिम पैगोडा का देश, सैन फ्रांसिस्को यूएसए में है, ये सिटी ऑफ गोल्डन गेट के नाम से जाना जाता है। मुंबई सात टापुओं का नगर, प्रेयरीज ऑफ नॉर्थ संसार की रोटी का भंडार, America Lhasa Tibet, forbidden city, Tristan da Cunha संसार का निर्जनतम द्वीप, बहरीन मोतियों का द्वीप, नॉर्वे सूर्यास्त का देश, पेरिस जो कि फ्रांस की राजधानी है, विश्व की जन्नत इसे कहा जाता है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ महाद्वीप और सबसे ऊंचा पर्वत। एशिया में सबसे ऊंचा ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट।
और यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट अल्ब्रुस। यहाँ अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट नहीं है। अब ज़रा इसको हम देख लेते हैं कि अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। एक बार यहाँ एक मिनट, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से पहले ये अफ्रीका, अफ्रीका ये देखिए मूल निवासी है, जल संधि अफ्रीका सबसे बड़ी नील नदी, आसवान बांध, पोर्ट सईद बंदरगाह, सहारा मरुस्थल, कारा घाना को गोल्ड कोस्ट के नाम से जाना जाता है, अंध महाद्वीप। और उसके बाद आगे चलिए इसको हम देखते हैं। यूरोप की का सबसे ऊंची, यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है माउंट अल्ब्रूस, दक्षिणी America Ojos del Salado, Australia Mount Kosciuszko, Antarctica Vinson Massif, उत्तरी अमेरिका माउंट मैकिनले डेनाली। अगर सबसे लंबी नदी की बात करें तो अमेज़न है, दक्षिणी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है दक्षिण अमेरिका की। वोल्गा यूरोप की सबसे लंबी नदी है, यांगसी एशिया की सबसे लंबी नदी है, मैसोरी उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, मर्रे ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी है और ओनिक्स अंटार्कटिका की सबसे लंबी नदी है। गहनतम बिंदु यानी सबसे गहराई में जो बिंदु है उसकी अगर हम बात करें तो आयर झील ऑस्ट्रेलिया में है, मृत सागर एशिया में है, विश्व का भी सबसे गहनतम बिंदु है। असल झील अफ्रीका में है, कैस्पियन सागर यूरोप में है, मृत घाटी डेथ वैली जिसको कहते हैं उत्तरी अमेरिका में है और डैम डेनमैन ग्लेशियर अंटार्कटिका में है। इसके बाद अगला टॉपिक हमारा आता है विश्व की प्रमुख जनजातियां और उनसे संबंधित क्षेत्र और देश। इसके बारे में हम लोग जानेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए हैव अ नाइस डे। पूरा, पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।